राधे राधे दोस्तों, आज मैंने brade panir pakaura बनाए हैं जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है और ये मेरे भाई का मनपसंद पकौड़ा है। तो कई दिनों से बोल रहा था कि पकौड़ा बनाओ, तो सोचा आज क्यों नहीं बना देते हैं। तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है और बहुत ज़्यादा ये आसान तरीके से बनाए हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में चार चम्मच तेल डालेंगे। यहाँ पे तेल गरम हो चुकी है, एक चम्मच जीरा डालेंगे और बारीक कटा हुआ हरी मिर्च तीन से चार लिए हैं। इसे एक मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद से पाँच छः लहसुन की कलियाँ थोड़ा थोड़ा कूट लिए हैं, इसे भी डाल लेंगे और इसे भी एक मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद से मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हल्दी पाउडर जाएगा, धनिया पाउडर एक चम्मच और एक चौथाई चम्मच ये काली मिर्च का पाउडर है। ध्यान रखिएगा मसाले को डालते समय गैस को लो रखिएगा। तो यहाँ पर डेढ़ चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे और इसे भी एक मिनट तक भून लेंगे। और यहाँ पे हमने दो घंटा पहले ही आलूओं को उबाल के मैश करके रखे थे। तो यहाँ पे अपने आलू को डाल लेंगे और इसे मिक्स कर देंगे मसाले के साथ। तो देखिए यहाँ पे हम नमक ऐड करेंगे, तो स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए आलू को भूनते हुए करीब तीन मिनट हो चुका है। अब लास्ट में डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच डालेंगे चाट मसाला। इससे ये जो मसाले बना रहे हैं पकौड़े के लिए बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। तो चाट मसाला हुआ या गरम मसाला कभी भी लास्ट में ही डाली जाती है। तो बस मिक्स करेंगे, गैस को कर देंगे ऑफ, ज़्यादा नहीं पकाना है। और इसे हम निकाल लेंगे और अपने फिलिंग को इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे पाँच मिनट। हमारी फिलिंग ठंडा हो रही है तब तक ये बेसन का घोल बना लेते हैं पकौड़े तलने के लिए। तो यहाँ पे हमने बेसन लिए एक कटोरी और आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच नमक और इसे स्पून के मदद से इसे घोल लेंगे। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं डालेंगे, सिर्फ हल्दी और नमक डालेंगे। आप देख सकते हैं घोल इतना ही पतला रखना है, ज़्यादा नहीं पतला रखना है और ना ही ज़्यादा थिकनेस रखना है। अब हम अपने पनीर को कट कर लेते हैं। तो देखिए ये घर का बनाया हुआ पनीर है। अब इसे देखिए वन बाई फोर करेंगे और इस तरह से वन बाई टू कर लेंगे, इस तरह से देखिए। तो देखिए पनीर कट कर लिए। उसके बाद से हमने ब्रेड लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से आलू के मसाले को लगा लेंगे। उसके बाद से पनीर को इस तरह से रखते हुए और ऊपर से एक ब्रेड को इस तरह से चिपका लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही आसान है ये brade pakaura बनाना और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। देखिए बेसन में इस तरह से डिप कर लेंगे हल्के हाथों से और यहाँ पर हमारा तेल गरम हो रहा था, इसके अंदर अपने पकौड़े को डाल देंगे इस तरह से। तेल ज़्यादा ना ही हाई होना चाहिए और ना ही लो, बस मीडियम फ्लेम पे तेल को गरम किए हैं। इसे डाल देंगे और एक तरफ अच्छा सा गोल्डन सा कलर आने देंगे। तो देखिए एक तरफ पकौड़ा हो चुका है, अब इसे हम पलट लेंगे और अच्छे से दोनों तरफ अच्छा एक गोल्डन कलर आने देंगे। तो देखिए यहाँ पे पकौड़े में बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है, अब इसे निकाल लेंगे और इसी तरह अपना दूसरा भी पकौड़ा तल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा दूसरा भी पकौड़ा हो चुका है, अब इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह से सारे पकौड़े को तल के निकाल लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, हमारा पकौड़ा बन के हो गया तैयार। इसे हरी मिर्च और दही के साथ सर्व किए हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है, देख सकते हैं स्पॉन्जी बहुत ही अच्छा सा। इसे हम कट करके दिखा रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, इसे कट करने से पता चल रहा होगा कि कितना सॉफ्ट हमारा ये पकौड़ा बना है। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।